pauri जिले के थलीसैंण ब्लॉक के गंगाऊ, कोटा, भीड़ा और अन्य गाँव में पशुपालकों के बैल अचानक दम तोड़ रहे हैं, जिससे पशु चिकित्सा विभाग चिंतित है। इन मवेशियों के पेट में रात को फुवारा बनता है, जिसके बाद उनके नाक से खून निकलने लगता है और फिर वे अचानक दम तोड़ देते हैं। अब तक 10 से अधिक मवेशी इस लक्षण के बाद मर चुके हैं, जबकि 20 से अधिक मवेशी इस बीमारी से ग्रसित हैं। पशु चिकित्सा विभाग ने इसे प्रथम दृष्टि में ग्रॉस पॉइजनिंग यानी कि जहरीली घास का सेवन माना है। विभाग ने इन मवेशियों के सैंपल लेकर बरेली लैब भेजे हैं। मुख्य पशु चिकित्सा अधिकारी ने गाँवों का निरीक्षण किया और बताया कि ऐसा प्रतीत हो रहा है कि मवेशियों ने घास के समय कुछ जहरीली घास खाई हो, जिसके कारण उनकी तबीयत बिगड़ रही है। एहतियात के तौर पर पशु चिकित्सा विभाग ने दवाओं के साथ टीम भेजी है। इसके अलावा ग्रामीणों से अपील की गई है कि वे मवेशियों के पानी पीने और चुगान करने वाले बर्तनों को साफ करें और मवेशियों के ठहरने वाले कमरों में चूने का छिड़काव करें ताकि रोग की रोकथाम हो सके।
पुनः अपनी टीम के साथ पुनः निरीक्षण आँखों से स्वयं देखने की इच्छा हुई और मैं वहाँ पहुँचा। तब मुझे पता चला कि लगभग यहाँ आठ पशु, आठ से दस पशु की मृत्यु हुई है, लेकिन वो एक हफ्ते में नहीं हुई, किसी की एक माह पूर्व हुई थी, किसी के पंद्रह से बीस दिन पूर्व, और सभी में एक जैसे लक्षण नहीं थे। कईयों ने बताया कि मेरे हमारे पशुओं के खुरों में लालपन आया, फिर किसी ने कहा कि उसको पेट में कॉन्स्टिपेशन हुई, इस तरह के कुछ लक्षण बताए गए। लेकिन फिर भी हमने एहतियातन अधिकतर लोगों ने जो बताया कि नाक से खून आना और अफारा होकर मृत्यु होना, और सभी में एक कॉमन बात थी कि दिन भर सभी को पशु स्वस्थ मिलते थे। उन सभी में कॉमन बात कहने का था कि हम जब चुगा के लाते थे या ग्रेजिंग के बाद आने के बाद जब रात को गौशाला में बांधते थे तो सुबह वो हमें मृत पाए गए और ऐसे उनमें अफारा की दिखाई दी।